सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पवन है।
पवन जी, अठलाए कुएं का क्या कुछ इतिहास आप लोगों को बुजुर्गों से सुनने मिला है?
जो अटलावा कुआं है उसका इतिहास काफ़ी पुराना है, सदियों पुराना। तो ये जो हमारा गांव hirapur है ये राजा हीरा सिंह के नाम पे रखा गया है। अब जब राजा हीरा सिंह का युद्ध हुआ था तो उस टाइम पे ये गांव बिल्कुल तहस नहस हो गया था। उसी टाइम पे भरतपुर के राजा जो कि दिल्ली में एक युद्ध जीत के आए थे, तो उन्होंने देखा कि गांव hirapur में अटलावे कुएं कुएं के पास में जो उनके दरवाजे थे वो भी तहस नहस हो रखे थे, पर उस उस ड्यूरेशन में वो ये यहाँ से अपना जो दरवाजे हैं उनको लेके गए और वो आज भी भरतपुर राजस्थान में वहाँ पे दरवाजे लगे हुए हैं और उन पे साफ साफ लिखा हुआ है गांव hirapur का इतिहास। वो दरवाजे आज भी मतलब वहाँ पे ऐसे ही हैं जैसे यहाँ से लेके गए थे। उनको काफ़ी मतलब वो दरवाज़ों ने अट्रैक्ट किया था।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पवन है।
पवन जी, अठलाए कुएं का क्या कुछ इतिहास आप लोगों को बुजुर्गों से सुनने मिला है?
जो अटलावा कुआं है उसका इतिहास काफ़ी पुराना है, सदियों पुराना। तो ये जो हमारा गांव hirapur है ये राजा हीरा सिंह के नाम पे रखा गया है। अब जब राजा हीरा सिंह का युद्ध हुआ था तो उस टाइम पे ये गांव बिल्कुल तहस नहस हो गया था। उसी टाइम पे भरतपुर के राजा जो कि दिल्ली में एक युद्ध जीत के आए थे, तो उन्होंने देखा कि गांव hirapur में अटलावे कुएं कुएं के पास में जो उनके दरवाजे थे वो भी तहस नहस हो रखे थे, पर उस उस ड्यूरेशन में वो ये यहाँ से अपना जो दरवाजे हैं उनको लेके गए और वो आज भी भरतपुर राजस्थान में वहाँ पे दरवाजे लगे हुए हैं और उन पे साफ साफ लिखा हुआ है गांव hirapur का इतिहास। वो दरवाजे आज भी मतलब वहाँ पे ऐसे ही हैं जैसे यहाँ से लेके गए थे। उनको काफ़ी मतलब वो दरवाज़ों ने अट्रैक्ट किया था।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पवन है।
पवन जी, अठलाए कुएं का क्या कुछ इतिहास आप लोगों को बुजुर्गों से सुनने मिला है?
जो अटलावा कुआं है उसका इतिहास काफ़ी पुराना है, सदियों पुराना। तो ये जो हमारा गांव hirapur है ये राजा हीरा सिंह के नाम पे रखा गया है। अब जब राजा हीरा सिंह का युद्ध हुआ था तो उस टाइम पे ये गांव बिल्कुल तहस नहस हो गया था। उसी टाइम पे भरतपुर के राजा जो कि दिल्ली में एक युद्ध जीत के आए थे, तो उन्होंने देखा कि गांव hirapur में अटलावे कुएं कुएं के पास में जो उनके दरवाजे थे वो भी तहस नहस हो रखे थे, पर उस उस ड्यूरेशन में वो ये यहाँ से अपना जो दरवाजे हैं उनको लेके गए और वो आज भी भरतपुर राजस्थान में वहाँ पे दरवाजे लगे हुए हैं और उन पे साफ साफ लिखा हुआ है गांव hirapur का इतिहास। वो दरवाजे आज भी मतलब वहाँ पे ऐसे ही हैं जैसे यहाँ से लेके गए थे। उनको काफ़ी मतलब वो दरवाज़ों ने अट्रैक्ट किया था।